हेलो एवरीवन, आज जो मैं साड़ी ड्रैपिंग कर रही हूँ वो Satin silk saree है। तो इस तरह की जो साड़ियाँ होती हैं उनका फैब्रिक थोड़ा मोटा होता है और थोड़ा सिल्की होता है। तो यहाँ पे मैंने बेसिक टक कर लिया था। इस तरह के कपड़े की अगर आप साड़ी पहनते हो तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। जैसे आप जब पेटीकोट पहनते हो तो उसकी जो डोरी है वो आपको टाइट बांधनी होती है, क्योंकि ये वाला जो सिल्क है वो बहुत फिसलता है। तो यहाँ पे मैंने बेसिक टक कर लिया था और उसके बाद मैंने जो अपना पल्ला है उसकी लेंथ अपने हिसाब से ले ली थी और यहाँ पे मैं शोल्डर पे रख के मार्जिन करके पल्ले की और एक पिन टक कर दूँगी। इसको मैं बाद में अच्छे से सेट करूँगी। फ़िलहाल ये पल्ला कहीं मतलब फिसले नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पे इस पल्ले को टक कर दिया है। और अब मैं वहीं से थोड़ा सा फैब्रिक खींचते हुए नीचे लाऊँगी और जहाँ पे मुझे प्लेटें टक करनी है वहाँ पे लाके पिनअप करना है, यानी कि ये वाला जो साइड है खींच के मुझे पेटीकोट के साथ आपको पिन करना है, पिन लगाना है, साड़ी में नहीं लगाना, नहीं तो आपकी साड़ी ऊपर उठ जाएगी, कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप पेटीकोट के साथ ये वाली पिन लगाइएगा और ये वाली पिन लगाने से हमारी फिटिंग बहुत अच्छी आती है। और जो बचा हुआ फैब्रिक था उसकी मैं प्लेटें बनाऊँगी। तो जो फर्स्ट प्लेट है इस साड़ी की वो मैं ब्रॉड रखूँगी, बाकी की प्लेटें नॉर्मल रखूँगी, ना ज़्यादा ब्रॉड रखूँगी ना ज़्यादा नैरो रखूँगी। और आपको इस तरह से सारी की सारी प्लेटें बना लेनी है और इस तरह से सारी आपकी प्लेटें आ जाएंगी, इक्वल आनी है। जब भी आप प्लेटें टक करो तो आपको ध्यान रखना है कि प्लेटें थोड़ी थोड़ी एक दूसरे से आगे निकलती होनी चाहिए, जिससे कि आपका जो नीचे से प्लेटें आएंगी तो वो बहुत सुंदर लगेंगी। और यहाँ आपको साटन है तो ध्यान रखना है कोई भी प्लेटें खिसके नहीं, ऊपर नीचे नहीं हो, ध्यान से एकदम टक कर देना है। और अंदर आपको इनको अच्छे से डाल के फिर पिनअप से टक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस तरह का जो फैब्रिक होता है वो बहुत फिसलता है, तो इसलिए आपको पिनअप करना बहुत ज़रूरी है। अच्छे से पिन से इसको सिक्योर कर लेना है और बाद में आपको फिर आपको शोल्डर से पिन निकाल के फिर फिनिशिंग के साथ आपको दोबारा ऊपर ले जाके थोड़ी फिटिंग करते हुए खींचते हुए इसको टक कर देना है। जब आप इसको शोल्डर पे टक करोगे तो आपको ध्यान देना है कि जब भी आप शोल्डर वाली पिन लगाते हो तो शोल्डर से कम से कम दो इंच आपको पीछे जाके पिन लगाना है, क्योंकि ये फ्री पल्ले की साड़ी है। अगर आप पिन आगे लगा लोगे तो पल्ला आगे की साइड गिरेगा, इसलिए आपको पीछे रखना है जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। और इनका ये पूरा ऑल ओवर लुक था। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। और ये इनका पूरा मतलब पहनाने के बाद पूरी साड़ी इनके ऊपर ऐसे लग रही थी, बहुत अच्छी लग रही थी। तो इस तरह की और वीडियो लेके मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay safe, stay healthy, bye bye, जय माता दी।